गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर एक सौ पैंतालीस आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए। EVS की है, क्लास डेट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, नाश्ते में आपने अंकुरित भोजन तो कई बार खाया होगा। अंकुरित भोजन हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है, है ना। अब आप सोच रहे होंगे कि अंकुरित भोजन कहते किसे है मैम, हमने तो कभी सुना ही नहीं। तो देखिए, जो आपका चना होता है ना, चने खाए हैं कभी आप लोग ने? उसे जब हम थोड़ी देर के लिए, थोड़े दिनों में पानी में पानी में भिगो कर कपड़े में कर कर रख देते हैं ना, गीले कपड़े में, तो उसके अंदर से ना पीछे से कुछ वाइट वाइट सा निकलने लगता है, है ना, वही अंकुरित होना कहलाता है। ठीक है, तो लिखते हैं, ये हमारी आँखों की रोशनी तेज़ करने में, पाचन क्रिया में सुधार लाने में, हड्डियों को मजबूत बनाने में आदि में सहायक होता है। तो यानी ये सब काम ये करता है। तो अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है, नीचे अंकुरण अंकुरण के विभिन्न चरण दिए गए हैं। यानी कि जब आपको अंकुरण करना है तो उसके लिए कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करना पड़ेंगे। यानी आपकी जो मम्मा है, जब वो अंकुरित करती होंगी सब चीज़ों को, दालों को, जो भी है, तो उसके लिए मम्मा कुछ स्टेप्स करती होंगी, तो वो स्टेप्स यहाँ आपको दिए गए हैं। ठीक है, प्रत्येक चरण को संकेत बॉक्स की सहायता से नामांकित करते हुए सही क्रम में लगाइए और अपनी कॉपी पर लिखिए। तो यहाँ पे आपको दो काम करने हैं। पहले तो आपको ये बताना है कि ये कौन-कौन सा प्रोसेस है, ठीक है, और उसके बाद इसको सही वे में लगाना है। जैसे कि ये नंबर वन पे क्या यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए सबसे पहले होता है धोना। क्या होता है? धोना। तो देखिए, नहीं, सबसे पहले हम करेंगे भिगोएंगे। तो ये देखिए, ये वाला जो नंबर है ये है भिगोना, ये रहा। ठीक है, भिगोने के बाद फिर हम क्या करेंगे, इसे धोएंगे। ये देखिए, ये हो गया धोना, ये लिखा धोना। ठीक है, नंबर वन पे हमने भिगोया, नंबर टू पे हमने धोया। ठीक, नंबर थ्री पे हम लोग क्या करेंगे, छानना या फिर पानी निकालना, ये वाला पॉइंट हम नंबर थ्री पे करेंगे। ठीक है, फिर नंबर फोर पे हम क्या करेंगे, उसको गीले कपड़े में बांध देंगे, ये हो जाएगा नंबर फोर। ठीक है, और नंबर फाइव में हम क्या करेंगे, टांगना या फिर लटकाना करके गीले कपड़े में उसे टांग देंगे या लटका देंगे कुछ समय के लिए। ठीक है, तो ये स्टेप्स है। आगे समझ में, सबसे पहले हम उसे भिगोएंगे, नंबर टू पे हम उसे धो के पानी से साफ़ कर देंगे और उसके बाद उसे किसी कपड़े में, गीले कपड़े में करके कुछ समय के लिए टांग देंगे, जिसके बाद वो अंकुरित हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ लिखा है, नीचे दिए गए शब्दों को सुलझाकर अंकुरण समय को प्रभावित करने वाले कारकों की खोज कीजिए और अपनी कॉपी पर लिखिए। तो ये जो है, ये है आपकी आर्द्रता, आर्द्रता यानी नमी।
ठीक है? और जो नीचे वाला है ये है तापमान। तामे आकर अंडा पा ताप, मा मामे आकर अंडा ममान, तापमान। ठीक है? आगे देखिए लिखा हुआ है भोजन से प्राप्त होने वाले कुछ लाभ नीचे दिए गए हैं। यानी हम खाना खाते हैं हेल्थी फ़ूड, है ना, जंक फ़ूड नहीं। जब हम हेल्थी फ़ूड खाते हैं तो उससे हमें कुछ चीज़ें मतलब कुछ आ, अच्छी चीज़ें प्राप्त होती हैं, कुछ लाभ मिलते हैं। इनमें से अंकुरित भोजन से प्राप्त होने वाले लाभों को अपनी कॉपी पर आपको लिखना है। तो जैसा कि अभी हमने पढ़ा कि आँखों की रोशनी को तेज़ करता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है और शरीर को रोगों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है, है ना। ये तीन इसके मेन काम हैं जो अंकुरित भोजन से हमें होते हैं। तो यही तीन आपको अपनी कॉपी पर लिख लेना है, ठीक है। बाकी के त्वचा का रंग निखारना या खून को साफ़ करना, ये काम इसका नहीं है, ठीक, कर लेंगे। चलिए तो अच्छी वीडियो को हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं। अच्छी worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.